नमस्ते हिंदुस्तान, कैसे हैं आप लोग? बहुत दिनों के बाद एक बहुत अच्छी खबर सुनाने वाली हूं आपको। I think आप लोगों को पता चल गया होगा कि 2 दिन पहले भारतीय मूल निवासी ParagAgrawal twitter के नए सीईओ बन चुके हैं। American social networking platform Twitter के नए सीईओ ParagAgrawal, जिन्होंने बॉम्बे आईआईटी से 2005 में बीटेक किया था। 2011 में दोस्तों उन्होंने twitter में जॉब किया, 2017 में सीटीओ बने और अब सीईओ बन चुके हैं। इसमें बड़ी बात क्या है? अब आप लोग कहेंगे ये खबर क्यों सुना रही है, ये तो हर न्यूज़ चैनल सुनाता है। पर न्यूज़ चैनल ने आपको ये बताया कि पाकिस्तान रो रहा है। न्यूज़ चैनल ने आपको ये बताया कि आखिर पराग के सीईओ बनने से कंगना रनौत ने तो बधाई दे दी, लेकिन स्वरा भास्कर ने बधाई नहीं दी। नहीं बताया ना, हम किस लिए बैठे, आइए फिर बताते हैं। सुनिए दोस्तों, पहले आपको बता दूं ParagAgrawal के बारे में। ParagAgrawal जिन्होंने भारत के रहने वाले हैं, भारत के मूल निवासी हैं और इससे पहले भी उन्होंने सिर्फ इतना ही नहीं, याहू, माइक्रोसॉफ्ट और AT&T labs में भी काम किया है और अब वो बन चुके हैं सीईओ। माना जा रहा है कि उनके सीईओ बनने के बाद से एक और चीज़ें भी सामने आ रही है कि जो भारतीय सिंगर हैं श्रेया घोषाल, उनके साथ उनका नाम जोड़ा जा रहा है कि वो पुराने दोस्त यार हैं, लेकिन इससे पाकिस्तान का कोई लेना देना नहीं है। तो आप बोलोगे सुमन दीदी वापस आओ ना प्लेटफॉर्म पे, तो चलिए आ जाते हैं। पाकिस्तान को मिर्ची क्यों लगी है? क्योंकि पाकिस्तान को मिर्ची लगेगी ना जहाँ पे बड़ी बड़ी कंपनी, चाहे वो गूगल हो, चाहे वो IBM हो, चाहे वो माइक्रोसॉफ्ट हो, इतनी बड़ी बड़ी कंपनीज के CEO पहले ही भारतीय हैं। उसके बाद अब एक twitter ही थे बचे हुए जो कि हमारे देश से लेके पाकिस्तान को लेकर एक सहारा था, चाहे वो CAA NRC से लेके किसान आंदोलन का काहे ना हो, हर जगह एक twitter ही तो एक भरोसा था जहां पे राष्ट्रवादी आवाज़ को, राष्ट्रवादी वेबसाइट को और उनके साइट को, उनके अकाउंट को बंद कर दिया जाता था और स्वरा भास्कर जैसे twitter पे हगने वालों को और उजागर किया जाता था। लेकिन अब माना जा रहा है कि अगर कंगना रनौत जैसी राष्ट्रवादी, जिनको कि हमेशा से FIR gift में दी जाती है, अगर उन्होंने बधाई दी हो और पाकिस्तान जैसी कंट्री, पाकिस्तान कंट्री, हाँ कंट्री है, पाकिस्तान अगर बधाई दे रहा है और रो रहा है, तो दाल में तो कुछ काला है या पूरी दाल ही काली है। दोस्तों सबसे पहला ट्वीट आता है पैट्रिक कॉलिसन का। मैं आपको ट्वीट आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। Google, Microsoft, Adobe, IBM, Palo Alto Network and now Twitter run by CEOs who grew up in India. मतलब हमारे देश में, हमारे भारत में जन्मे में लोगों ने अब CEO बन रहे हैं और हमारे देश की तरक्की हो रही है। Wonderful to watch the amazing success of Indians in the technology world and a good reminder of the opportunity America offer to immigrants. मतलब हमारे देश के भारतीय जितने भी हैं वो टेक्नोलॉजी वर्ल्ड में हमारा देश और तरक्की कर रहा है, इसके लिए उन्होंने पराग को बधाई दी है। पैट्रिक कॉलिसन, आपको बता दूं, ये स्ट्राइप कंपनी के CEO हैं और ये सॉफ्टवेयर कंपनी है, आयरिश की बिलीनियर कंपनी है। इसके अलावा इतना ही नहीं, टेस्ला मोटर्स के CEO का अगला ट्वीट आता है जो आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। उन्होंने भी इस बात को लेकर बधाई दी है और भारत के टैलेंट को की सराहना की है कि ये भारत का टैलेंट है और इससे कि अमेरिका को भी बेनिफिट मिल रहा है। मतलब अमेरिका हम पे कोई एहसान नहीं कर रहा है, ऐसा नहीं है कि वो हमें एहसान में या भीख में दे रहा है। ये अमेरिका भी, जो टेस्ला कंपनी का जो सीईओ है उसने इस चीज़ को माना है कि कोई अमेरिका किसी पे एहसान नहीं कर रहा है अगर वो Twitter का सीईओ बनता है या गूगल सुंदर पिचाई है और इस तरीके के जितने भी बड़े कंपनीज के अगर सीईओ आज के वक्त में भारतीय हैं तो कोई बड़ी कंपनीज या कोई देश हम पे एहसान नहीं कर रहा, वो हमारे अंदर कैपेबिलिटी है, हमारे देश में वो क्षमता है, तभी वो आज यहाँ तक पहुँचे हैं। लेकिन पाकिस्तान तो रो रहा है ना, तो मैं यूं नहीं बता रही हूँ, आप देखिए जरा ये एक बार ये ट्वीट देखिए जरा, मैं आपको इस ट्वीट को पढ़ाती हूँ। देखिए ये है, इस ट्वीट में आपको मैं लेके जाऊंगी, इनका नाम है उमर सैफ। अब आप कहोगे तो नाम सुना ही नहीं है, मैंने भी नहीं सुना था आज से पहले, ट्रस्ट में गूगल पे मैंने सर्च किया। उमर भैया बुरा मत मान जाइएगा। मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये सर्वे ऑटो इंक के सीईओ है। अब आप कहोगे कि बहुत लोग जानते हैं, तुम्हारा जनरल नॉलेज वीक है, तो माना, लेकिन पाकिस्तान के लिए थोड़ा सा जनरल नॉलेज मेरा वीक है, क्योंकि सिर्फ इतना ही नॉलेज है कि पाकिस्तान एक गरीब देश है जो हर चीज़ में रोता है और फिर रो रहा है। चलिए मैं आपको बताती हूँ, इन्होंने मैसेज ट्वीट किया है और उन्होंने हमें कुछ रियलिटी चेक में हमारी जनरल नॉलेज को और बढ़ाया है। बहुत बहुत धन्यवाद उसके लिए। देखिए इन्होंने बताया किस तरीके से गूगल के जो सीईओ है वो है सुंदर पिचाई, माइक्रोसॉफ्ट के सत्य नडेला, आईबीएम के अरविंद कृष्ण, अडोब के शांतनु नारायण, वीएमवेयर के रघु रघुराम, वीमियो के अंजलि सूद, गूगल क्लाउड के थॉमस कुरियन, नेट ऐप के George Kurian, Palo Alto Network के निकेश अरोरा। अब इन्होंने हमें ये ट्वीट जो दिया है इसी में वो रुक जाते तो बात ही क्या होती, लेकिन ऐसा नहीं है। इनकी जो दास्तान है, इनके जो दुख है और आगे गया, क्योंकि पाकिस्तान में आक्रोश का माहौल है, पाकिस्तान में रोष और गुस्सा का माहौल है। पूरे पाकिस्तान निवासी आज, मतलब पाकिस्तान निवासी जो पढ़े लिखे थोड़े बहुत मदरसा से बाहर निकल के कोई कोई पढ़ लिया, वो थोड़ा गुस्सा है अपने ही देश के सिस्टम पे, वो गुस्सा है अपने ही देश के सरकार पे कि क्यों पाकिस्तान का कोई भी इतना बड़ा कोई सीईओ क्यों नहीं बनता। अब उनको कैसे बताएं? सैफ साहब आप थोड़े पढ़े लिखे लग रहे हो आपके ट्वीट से, जरा आप क्यों नहीं बताते कि पॉसिबल नहीं है ना भैया, ये आपसे तो हो ही नहीं सकता। दोस्तों इसके अलावा एक बहुत प्यारी सी शर्त रखी है, आप इस ट्वीट को देखिए। Now taking bets on when Mark Zuckerberg will be replaced by an Indian CEO। आपके भाषा में कहें तो आमीन। बहुत जल्द ऐसा भी होगा कि फेसबुक के मार्क जुकरबर्ग को रिप्लेस करके कोई भारतीय ही इसका सीईओ बन जाएगा। वो दिन दूर नहीं है, आप टेंशन ना लो। और इसके अलावा उन्होंने लिखा है, दुनिया की टॉप टेक कंपनियों में भारतीय सीईओ आईआईटी से पढ़े हैं। कई पाकिस्तानी पूछ रहे हैं कि पाकिस्तान में आईआईटी की तरह कोई सरकारी टेक यूनिवर्सिटी क्यों नहीं है।
मौन व्रत रखें, दुख हुआ मैं जानकर। दरअसल हमारे यहाँ लेकिन ओछी राजनीति और अक्षमता हावी हो गई है। इस तरह के संस्थान राष्ट्रीय संपत्ति बन सकते हैं और हमें वैश्विक स्तर पर प्रतिस्पर्धा में मदद करेंगे। हमें इस बात से पूरी हमदर्दी है कि पाकिस्तान से आकर कोई इस तरीके की बातें करता है। ये पाकिस्तान मूल निवासी है, लेकिन इनकी सोच कोई पाकिस्तान के imran khan साहब की तरह नहीं है। ये प्रतिस्पर्धा में बिलीव करते हैं दोस्तों, और ये चाहते हैं कि पाकिस्तान में भी ऐसी कोई यूनिवर्सिटी बने, पाकिस्तान में भी पाकिस्तानी लोगों को ऐसा मौका मिले कि वो आगे चढ़ कर, आगे बढ़कर अपने देश का नाम रोशन कर सके। दोस्तों आपको मैं ले चलूंगी अब 2017 में। 2017 में सुषमा स्वराज, जिन्होंने फॉरेन मिनिस्टर थे, उन्होंने बहुत अच्छी बात कही थी। मैं उनकी बातों को याद करते हुए उनकी बातों के कुछ वीडियोज़ हैं, मैं उस वीडियो को अब दिखाऊंगी आपको। उस वीडियोज़ को देखिए। इस वीडियो को देखने के बाद मैं आपको उन्होंने इस वीडियो में जो दिखाया गया उसके बारे में बताऊंगी।
कि भारत और पाकिस्तान साथ साथ आज़ाद हुए थे, लेकिन आज भारत की पहचान दुनिया भर में एक IT के सुपर पावर के रूप में बनी है और पाकिस्तान की पहचान एक दहशतगर्द मुल्क, एक आतंकवादी देश के रूप में बनी है। 70 वर्ष के दौरान अनेक दलों की सरकारें आईं, लेकिन हर सरकार ने विकास की गति को जारी रखा। सभापति जी, हमने IITs बनाए, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, हमने IIMs बनाए, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट, हमने एम्स जैसे अस्पताल बनाए, All India Institute of Medical Sciences, हमने अंतरिक्ष के क्षेत्र में विश्व प्रसिद्ध संस्थान बनाए। पर पाकिस्तान वालों, आपने क्या बनाया? आपने लश्कर तैयबा बनाया, आपने जैश ए मोहम्मद बनाया, आपने हक्कानी नेटवर्क बनाया, आपने हिजबुल मुजाहिदीन बनाया, आपने आतंकवादी ठिकाने बनाए, आपने टेररिस्ट कैंप्स बनाए। सभापति जी, हमने स्कॉलर्स पैदा किए, हमने साइंटिस्ट पैदा किए, हमने इंजीनियर्स पैदा किए, हमने डॉक्टर्स पैदा किए। पाकिस्तान वालों, आपने क्या पैदा किया? आपने दहशतगर्द पैदा किए, आपने जिहादी पैदा किए।
भारत ने पाकिस्तान के आतंकवाद की चुनौतियों का सामना करते हुए भी अपने घरेलू विकास को कभी थमने नहीं दिया। 70 वर्ष के दौरान अनेक दलों की सरकार आई, लेकिन हर सरकार ने विकास की गति को जारी रखा। इसका मतलब ये नहीं है कि वो किसी एक सरकार की बात कर रही हैं। भारत की आज़ादी के बाद भी जितनी सरकारें आई, उन्होंने सारे चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए भी अपने देश के विकास के लिए हमेशा से कार्य किए हैं। इस बात को लेकर उन्होंने देश की सराहना किया। उन्होंने सभापति को संबोधित करते हुए कहा कि हमने IIT बनाए, हमने IIM बनाए, हमने एम्स जैसे अस्पताल बनाए, हमने अंतरिक्ष के क्षेत्र में विश्व प्रसिद्ध संस्थान बनाए, पर पाकिस्तान वालों ने क्या बनाया?
अब ये बताओगे आप? मैं बताती हूँ। आपने हिजबुल मुजाहिदीन, हक्कानी नेटवर्क, जैश ए मोहम्मद बनाया और लश्कर तैयबा बनाया। हमने स्कॉलर, साइंटिस्ट और डॉक्टर पैदा किए और आपने जिहादी पैदा किए। सुषमा स्वराज जी के कहे हुए वो 2017 की बातें आज कहीं ना कहीं फिर से एक बार फ्लैश हो रही हैं, एक बार फिर से हाईलाइट हो रही हैं कि हमारे देश ने क्या दिया। और कोई ये कहता है कि हमारा देश बहुत पिछड़ा हुआ है, हमें कुछ सीखना चाहिए, हमें अमेरिका से सीखना चाहिए, तो हमें यूरोप से सीखना चाहिए। दोस्तों, हमारा देश आगे बढ़ रहा है और हमारा देश आगे बढ़ेगा अगर हम सब मिलकर अपने देश के बारे में सोचेंगे, अपने देश के बारे में, अपने देश की तरक्की के बारे में सोचेंगे। अगर देश को दो टुकड़ों में बांटने में अगर हम व्यस्त रहेंगे तो शायद हमारा देश आगे नहीं बढ़ेगा। अगर यही चीज़ पराग ने सोची होती, आज पराग Twitter के CEO नहीं होते। अगर पराग भी राइट विंग और लेफ्ट विंग खेल रहे होते तो शायद आज वो भी यही किसी स्वरा भास्कर के ट्वीट को रीट्वीट करते होते। दोस्तों, मैं आप लोगों से यही रिक्वेस्ट करूंगी, being a citizen of India, please take an oath today कि हमें देश की तरक्की के बारे में सोचना है। भारत की गंदी वो कूटनीति जिससे कि हमारे देश का भला नहीं होता, जहां पे हम सिर्फ यही कोशिश करते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपने देश को छोटा दिखाया जाए। जिस तरीके से हमने कोविड के सेकेंड वेव में देखा कि बहुत लोग, बहुत परिजन अपने को छोड़कर चले गए, लेकिन वहीं पे जहां पे सिर्फ भारत हाईलाइट हुआ, वहीं पे अमेरिका में देखा किस तरीके से वाइट फ्लैग चारों तरफ से थे। मतलब हर देश में कोविड की महामारी आई, ये विश्व स्तर पर आई, लेकिन जितना हाहाकार भारत में हुआ, जितना हाहाकार भारत की जो सरकारें हैं उसको छोटा गिराने के लिए विपक्षियों ने जितनी कोशिश की, अपने देश को नीचे दिखाने के लिए जितनी ओछी हरकत की, वो निंदनीय है। बाकी आप खुद समझदार हैं, कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा आप कैसा महसूस करते हैं जब कोई आपके देश का भारतीय मूल निवासी विश्व का एक बहुत ही अच्छे स्तर पर Twitter जैसे संस्थान का CEO बन के आता है। आप कैसा महसूस कर रहे हैं, आप किसका समर्थन देंगे? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।